Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल trendwalatech के एक नए वीडियो के अंदर। जैसा कि वीडियो का थंबनेल टाइटल आपने देखा हुआ है, आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं, चाहे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हो, चाहे आप ऑप्शन में ट्रेडिंग कर रहे हो, यानी कि निफ्टी 50, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी में ट्रेड कर रहे हो, आप स्टॉक के अंदर तो stop loss कैसे लगा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं आप लोगों को इंडेक्स के अंदर यानी बैंक निफ्टी के अंदर stop loss लगा के दिखाने वाला हूँ। दो तरीके से stop loss आप लोग बेसिकली लगा सकते हो, दोनों ही तरीके मैं यहाँ पे खुद करके भी आपको बताने वाला हूँ। तो पूरा प्रैक्टिकल वीडियो ये होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप दोनों मेथड को अच्छे से समझ पाए। और अगर आपको ये वीडियो लास्ट में पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे बाई करने के बाद जो stop loss लगाते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। तो जैसे देखिए यहाँ पे बैंक निफ्टी आप लोग को लाइव दिखाई दे रहा है, आज के दिन 600 पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है। इस पे मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ पे ऑप्शन चेन आपको खुल के यहाँ पे मिल चुकी है बैंक निफ्टी की यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन चेन से हम यहाँ पे कोई एक पर्टिकुलर कोई यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे देखिए 44,500 का जो पुट है हमारा, क्योंकि बैंक निफ्टी पहले से गिरा हुआ है तो मैं यहाँ पे इसको पुट बाई करूंगा। मेरे को लगता है कि अभी और गिरेगा, तो इसके लिए मैं यहाँ पे पुट बाई करने वाला हूँ। तो पहले यहाँ पे 44,500 का हम पुट बाई करेंगे, फिर उसके अंदर stop loss लगाएंगे। तो 44,500 के पुट पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, बाई पे क्लिक किया एंड यहाँ पे आप लोग देखेंगे इंट्राडे और डिलीवरी दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे मैं इंट्राडे सेलेक्ट करता हूँ। क्वांटिटी आपको पता है एक लॉट के अंदर 15 क्वांटिटी होती है। मार्केट या लिमिट पे हम अपने मन से सेलेक्ट कर सकते हैं। लिमिट पे क्लिक करेंगे तो अपने मन से प्राइस हम यहाँ पे डाल सकते हैं। मार्केट पे क्लिक करेंगे तो जो भी भाव औने पौने चल रहा होगा उसी दाम में हमको खरीदना होगा। वीडियो में मैं आपको जल्दी चीज़ों को दिखाना चाहता हूँ, इसलिए मैं मार्केट पे ही रहने देता हूँ एंड अपने ऑर्डर को यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 15 क्वान्टिटी हम बाई कर रहे हैं, ट्रेडेड वैल्यू इतना रहेगा। चार्जेस जो रहेंगे एक साइड का, यानी बाई करने के साइड का जो ब्रोकरेज चार्जेस और अन्य चार्जेस हैं वो चौबीस रुपये इकतालीस पैसे है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबमिट करता हूँ ये ऑर्डर को और ये ऑर्डर हमारा देखिए सबमिट हो चुका है। क्योंकि मैंने मार्केट पे ही खरीदा था इसलिए अगर मैं ऑर्डर में चल के देखूँ तो ये ऑर्डर हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो ये रेगुलर ऑर्डर में हमने इसको बाई किया था और इस कंप्लीट भी हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो अपने अपने पोर्टफोलियो पे हम क्लिक करेंगे। पोर्टफोलियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें यहाँ पे दे रहे हैं इनके डिस्क्लेमर्स। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमको यहाँ पे इसके अंदर प्रॉफिट हो रहा है, कुछ 70-80 रुपये का प्रॉफिट हो रहा है हमको, ठीक है। क्योंकि हमने इसको बिना stop loss लगाए, बिना टारगेट लगाए बाई किया है। तो अब मैं दिखाऊंगा आपको stop loss कैसे लगाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अट्ठासी रुपये में ये हमारा बाई हुआ है, ठीक है।
अब मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर मेरा stop loss भी रहे, यानी अट्ठासी रुपये पे मैंने बाई किया है, दस रुपये नीचे मैं stop loss लगाना चाहता हूँ। आप सभी को ये तो पता ही होगा, stop loss हम बेसिकली अपने लॉस को प्रोटेक्ट करने के लिए करते हैं, ठीक है। अगर मार्केट हमारे हिसाब से नहीं चलता है और गिरते ही रहता है या फिर बढ़ते ही रहता है, हमारे अनुमान के विपरीत जाता है, तो stop loss हमारे काम का रहता है, ठीक है। तो इस ऑर्डर पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको स्क्वायर ऑफ का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो स्क्वायर ऑफ का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कई सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो stop loss लिमिट का जो ऑप्शन आपको दिखाई देगा यहाँ पे, market limit, stop loss limit, stop loss market, stop loss limit पे आप लोग क्लिक करेंगे, ठीक है। Stop loss लिमिट पे मैंने क्लिक किया एंड यहाँ पे देखिए जैसे कि हमारा ये जो है अट्ठासी रुपये में हमने बाई किया था, मैं चाहता हूँ अठहत्तर रुपये पे मेरा stop loss रहे, तो मैंने यहाँ पे अठहत्तर रुपये डाला। अब यहाँ पे ट्रिगर प्राइस भी हमको डालना होता है, ठीक है। तो ट्रिगर प्राइस हमारा जो भी प्राइस हम डालते हैं यहाँ पे, उससे थोड़ा सा भले ही दस पैसा बड़ा रहे या बीस पैसा या एक रुपये बड़ा रहे, लेकिन बड़ा रहेगा। तो अठहत्तर रुपये मैंने stop loss डाला, तो उन्यासी रुपये मैं यहाँ पे ट्रिगर प्राइस डाल देता हूँ, ठीक है। और बस यहाँ पे सेल रिव्यू पे क्लिक करके सबमिट कर देता हूँ अपने ऑर्डर को। और ये देखिए हमारा जो ट्रिगर ऑर्डर है हमारा पेंडिंग में आ चुका है ऑर्डर सेक्शन में। यहाँ पे हमने पहले ऑर्डर को बाई किया, उसके बाद यहाँ पे stop loss लगाया अठहत्तर रुपये पे, ठीक है। अब देख सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में जाकर हम यहाँ पे देख सकते हैं कि फिर से मार्केट हमारा गिरने लगा, गिरने लगा। अब अगर मार्केट गिरते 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 अठहत्तर पे आ जाएगा, ठीक है, जो कि हमारा stop loss है दस रुपये नीचे, तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, हम इस ऑर्डर से एग्जिट कर जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पे stop loss लगाते हैं, बाई करने के बाद इस तरह से stop loss लगाते हैं। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ बाई करते टाइम ही हम लोग stop loss कैसे लगा सकते हैं। वैसे लगता है ये ऑर्डर हमारा जो है एग्जीक्यूट, ये stop loss हिट हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। एक सौ पैंतीस रुपये का हमको लॉस हो गया। आपको सिखाने के चक्कर में वैसे मेरे को प्रॉफिट भी हो रहा था दो दो सौ रुपये का एक टाइम पे, लेकिन कोई बात नहीं, इसके लिए आप लोग मेरे को दो सौ लाइक जरूर दीजिएगा, क्योंकि दो सौ रुपये का हमारा प्रॉफिट हो रहा था, अभी लॉस में कन्वर्ट हो चुका है। तो ऑर्डर से हम अपने एग्जिट हो चुके हैं, लगभग पचास रुपये का ब्रोकरेज भी गया और एक सौ तीस रुपये का हमको लॉस भी हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा एग्जिट, या देखिए जो stop loss हमने लगाया था वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है अठहत्तर रुपये पे। तो ये तो हमारा हो गया जब हम ऑर्डर बाई करने के बाद stop loss कैसे लगाते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दिखाऊंगा बाई करते टाइम ही हम स्टॉक के अंदर stop loss और टारगेट दोनों ही ऑर्डर कैसे लगा सकते हैं। तो फिर से बैंक निफ्टी पे हम क्लिक करेंगे, ऑप्शन चेन हमारे यहाँ पे खुल के आ चुका है। फिर से हम देखिए यहाँ पे जो चौवालीस हज़ार पाँच सौ का हमारा यहाँ पे पुट दिखाई दे रहा है, इस पर मैं क्लिक करूँगा, बाई पे क्लिक करूँगा, ठीक है। बाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा stop loss टारगेट लिमिट दोनों का ऑर्डर यहाँ पे नहीं आ रहा है stop loss और टारगेट डालने का, तो बैक जाएंगे हम और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जी टी टी का, ठीक है। तो इस पर क्लिक करेंगे हम, जी टी टी के ऑर्डर पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे इनके डिस्क्लेमर्स रहेंगे, इसको हटाते हैं।
अब यहाँ पे देखिए, अब हम यहाँ पे इसके कितने क्वांटिटीज खरीद रहे हैं, पंद्रह क्वांटिटीज। तो यहाँ पे क्वांटिटी हम डाल देंगे पंद्रह, यानी एक लॉट के अंदर पंद्रह क्वांटिटी होती है, तो मैंने वो डाल दिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरे ऑप्शन में हमको यहाँ पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कितने में हम खरीदना चाहते हैं, ठीक है। तो जितने भी प्राइस में हम यहाँ पे खरीदना चाहते हैं इस ऑर्डर को, उतना प्राइस यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने मान लीजिए यहाँ पे मेरे को नब्बे में ख़रीदना है, अभी ये अट्ठासी नवासी सत्तासी आ गया है, मैं डाल देता हूँ यहाँ पे पचासी रुपये, ठीक है। पचासी रुपये पे मेरा बाइंग प्राइस रहेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए दो ऑप्शन आपको और नीचे ही दिखाई देंगे, नीचे ही जस्ट दो ऑप्शन और दिखाई देंगे, एक stop loss का एक टारगेट का, ठीक है। तो stop loss वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए stop loss का ऑप्शन खुल के आ चुका है। अब हम मैं इसको पचासी रुपये पे खरीद रहा हूँ, मैं चाहता हूँ मेरा यहाँ पे पचहत्तर रुपये पे stop loss रहे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पचहत्तर रुपये डाल दूंगा, यानी लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट के नीचे मेरा यहाँ पे stop loss हो जाएगा। इसी तरह से मैं टारगेट वाला जो ऑप्शन हमको दिखाई दे रहा है, टारगेट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करूँगा और पचासी पे जैसे मैंने खरीदा है, मैं चाहता हूँ पंचानवे पे मेरा एग्जिट हो, ठीक है। तो पंचानवे रुपये मैं यहाँ पे डाल दूंगा, ठीक है। एंड यहाँ पे हमारा stop loss देख सकते हैं, टारगेट और बाइंग प्राइस तीनों ही हमने यहाँ पे डाल दिया है अपना ये G T T order use करके, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम नीचे देख सकते हैं कितने फंड की हमको यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, कितना हमारे पास बैलेंस पड़ा हुआ है। Review order, review buy order पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम देख पाएंगे कि stop loss रेंज हमारा कितने पे आ रहा है और हमारा टारगेट कितने पे है, बाकी हम किस दिन खरीद रहे हैं, कितना चार्ज लगेगा हमको यहाँ पे इस ऑर्डर के अंदर, वो सब चीज़ें हम देख सकते हैं। सबमिट पे मैं क्लिक करूँगा, ऑर्डर हमारा देखिए तुरंत का तुरंत प्लेस हो चुका है, क्योंकि मार्केट हमारा जो है पचासी के ऑलरेडी नीचे चल रहा था, इसलिए ये तुरंत का तुरंत बाई भी हो गया, ठीक है। और देखिए तुरंत का तुरंत हमारा stop loss भी हिट कर गया, ठीक है। हमने यहाँ पे करीबन करीबन आप देख सकते हैं ऑर्डर सेक्शन में आकर के, मैं दिखाना चाहूँगा आपको जो ऑर्डर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं जी टी टी ऑर्डर के अंदर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं करीबन करीबन यहाँ पे हमारा अस्सी रुपये पे ये बाई हुआ और तुरंत का तुरंत देखिए पचहत्तर रुपये टच भी कर गया। जैसे ही मैंने हम बाई किया वैसे ही पचहत्तर रुपये टच भी कर गया और इसीलिए देखिए मेरा stop loss जो है वो हिट कर गया, तुरंत का तुरंत stop loss हिट कर गया और तुरंत का तुरंत डेढ़ सौ रुपये का हमको यहाँ पे लॉस भी हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे अब हम यहाँ पे ढाई सौ रुपये के लॉस में हैं। तो यहाँ पे जी टी ऑर्डर को हमने यूज़ तो किया, पर अनफॉर्चुनेटली मैंने आपको दिखा नहीं पाया कि जी टी टी ऑर्डर कितनी देर तक स्टे करता है, कितने देर तक, क्योंकि stop loss order हमारा तुरंत का तुरंत हिट कर गया। अब इन केस अगर टारगेट हिट करता तो stop loss वाला ऑर्डर हमारा यहाँ पे कैंसिल हो जाता। अगर यहाँ पे देखिए हमारा stop loss हिट कर गया है तो टारगेट वाला ऑर्डर देखिए अपने आप यहाँ पे कैंसिल हो चुका है। तो ये फ़ायदा होता है आपका जी टी टी ऑर्डर यूज़ करने का। हालांकि मेरे साथ ऐसा हुआ अभी कि मैंने जैसे ही बाई किया, मेरे बाइंग ऑर्डर के नीचे ही चल रहा था मार्केट, तो बाई भी तुरंत हो गया और stop loss भी तुरंत हिट कर गया भाई साहब। तो मेरा लॉस भी हो गया यहाँ पे, सौ रुपये तो मेरे ब्रोकरेज के भी गए और लगभग दो सौ ढाई सौ रुपये यहाँ पे करीबन मेरे लॉस हो गए आपको ये चीज़ें बताने में। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारे कन्फ्यूज़न मिट गए होंगे, कैसे stop loss और टारगेट एक साथ लगा सकते हैं या फिर कैसे सिर्फ हम stop loss लगा सकते हैं अपस्टॉक के अंदर।
तो कोई भी भैया डाउट है आपको तो कमेंट का सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट करके जरूर पूछेगा। और येस, आपके भाई का लगभग तीन साढ़े तीन सौ रुपये का लॉस हुआ है तो तीन साढ़े तीन सौ आप लोग लाइक तो दे ही दोगे। लाइक से पैसे नहीं मिलते लेकिन मोटिवेशन ज़रूर मिलता है। तो आप लोगों से उम्मीद रहेगी आप लोग लाइक करेंगे, वीडियो को शेयर करेंगे। Thank you so much, धन्यवाद दोस्तों।